Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ा ही कॉमन क्वेश्चंस, बड़ा ही कॉमन सवाल जो मेरे पेशेंट जो है सर्जरी के बाद जो पूछते हैं। पार्टिकुलरली आज हम बात करेंगे कान की सर्जरी के बाद कि कान की सर्जरी के बाद क्या परहेज करने चाहिए, क्या खाना खाना चाहिए, कब काम पे जाना चाहिए। दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले ईएनटी के उपयोगी रिलेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशन समय-समय पे आपको मिलते रहें। दोस्तों, अगर आपके कान की सर्जरी हुई है तो सबसे पहले तो आपको ये जान, जान लेना है कि जो डॉक्टर ने आपको आदेश दिए हैं, निर्देश दिए हैं, जो आपको ऑपरेशन के बाद जो है अब आप जब डिस्चार्ज होके जाते हैं तो अच्छे से जो डॉक्टर की जो सलाह है उसको समझना चाहिए और आपके दिमाग में जो क्वेरी है वो पूछ लेना चाहिए। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि पेशेंट बार-बार फ़ोन करता है, डॉक्टर नहीं अटेंड कर पाता, पेशेंट को भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए अपन के जो भी ऑपरेशन बाद की जो क्वेरी है वो सारी समझ लेनी चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट बात जो ईयर की आपको जो है सर्जरी के बाद जब हम डिस्चार्ज तो आपका जो मेडिकेशन नंबर एक, वो मेडिसिन बराबर आपको फॉलो करनी चाहिए। अगर आपके इंजेक्शन्स हैं, ओरल टैबलेट्स हैं, बहुत बार दोस्तों ये देखने को मिलता है कि कुछ पेशेंट्स वो मेडिसिन्स बंद कर देते हैं। उनका ये कहना होता है कि ये मेरे को गर्मी कर गई है, इससे जो है सूट नहीं किया। दोस्तों ये गलत है, इससे हमारा जो ऑपरेशन जो है, हमारी जो सर्जरी है उस पर जो है वो गलत इफ़ेक्ट पड़ता है, रिजल्ट सफ़र होते हैं। अगर आपको कोई मेडिसिन सूट नहीं कर रही तो आप दिए गई जो डॉक्टर ने आपको नंबर दिए हैं वो आप उनसे बताइए कि ये दवा मेरे को सूट नहीं करी, तो उसका दूसरा रिप्लेसमेंट डॉक्टर आपको तुरंत बताएगा, जिससे हमारे ऑपरेशन में इफ़ेक्ट नहीं हो। नंबर दो, आपको जो ईयर के ऊपर आपकी जो ड्रेसिंग है दोस्तों, उस ड्रेसिंग को जो है वो बराबर छेड़खानी नहीं करना है। अगर आपने डॉक्टर ने 10 दिन या 7 डेज़ के लिए, जिसको मैस्टॉइड ड्रेसिंग बोलते हैं, कान की जो ड्रेसिंग है वो जो हमने सर्जरी की है उसकी प्रोटेक्शन के लिए लगाई जाती है, तो उसको आपको बीच-बीच में चेंज नहीं करना है। तीसरा क्या है दोस्तों, जो कान की जो ऑपरेशन के बाद हमें कुछ जो है ऐसे चेंजेज होते हैं जो ऑपरेशन से पहले नहीं होते हैं, जो हमें बाद में होते हैं, उनको भी ध्यान से समझ लेना चाहिए। कान की जो ड्रेसिंग होती है, मैस्टॉइड ड्रेसिंग है, उसके बाद में क्या होता है कि ईयर के अंदर ऑपरेशन करने के बाद कुछ जेल फॉर्म होता है, जो एंटीबायोटिक सॉफ्ट एक सॉल्यूशन होता है जो उस नए पर्दे के ऊपर फिल कर दिया जाता है, लगा दिया जाता है, जिससे इन्फेक्शन नहीं हो। तो उसके कारण हमें ऐसा लगता है ईयर के अंदर उस ड्रेसिंग में कि कुछ क्रॉलिंग कर रहा है, कुछ चल रहा है, कुछ पस फॉर्मेशन बन रहा है, और पेशेंट को बड़ी टेंशन हो जाती है कि इसमें मेरे को ऐसा लग रहा है। बहुत बार जब हम सॉलो करते हैं तो कुछ साउंड्स भी आती हैं यूस्टेकियन ट्यूब क्लोजर के कारण, तो ये सब चीज़ें नॉर्मल हैं। इसके अलावा मैस्टॉइड जो हमारी कान की जो ड्रेसिंग होती है उसके कारण दोस्तों बहुत बार क्या है, कान की यहाँ पे जो जिस साइड हमारा ऑपरेशन होता है, आँख पे कई बार अमूमन स्वेलिंग आ जाती है और पेशेंट बड़ा घबरा जाता है कि मेरी आँख पे सूजन आ गई, कहीं कान का जो है वो ऑपरेशन के कारण आँख पे तो कोई इफेक्ट नहीं आ गया। दोस्तों ऐसा नहीं है, उस मैस्टॉइड जो ड्रेसिंग के कारण कई बार आँख पे स्वेलिंग आ जाती है, उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर ऐसी स्थिति में जो है आपको स्वेलिंग आ रही है तो एक बैंडेज को जो है ब्लेड या कोई भी वो लेके और उसको थोड़ा सा टाइट बैंडेज को ढीला कर लेना चाहिए। बहुत बार टाइट बैंडेज के कारण वो स्वेलिंग आ जाती है। दोस्तों ये है जो अपने को मैस्टॉइड जो ड्रेसिंग से रिलेटेड। इसके अलावा खान पान की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, खान पान में सबसे पहले तो ऑपरेशन के बाद में आपको थोड़ा सा लिक्विड जो डाइट है वो लेते हैं एंड then फिर सेमी सॉलिड डाइट लेते हैं और जो बहुत तेज़ चबाने वाली डाइट है वो दोस्तों हमें नहीं लेनी चाहिए। बहुत बार पेशेंट को जो है सर्जरी के बाद में जो है नॉनवेज, मटन या इस टाइप में जो चीज़ें हैं वो यूजुअली हमें अवॉइड करनी चाहिए। दूसरी बात, जो खान पान का जो है दोस्तों वो हमें कम मसाले की चीज़ें लेनी चाहिए। बहुत हाईली स्पाइसी फूड अगर हम लेते हैं दोस्तों तो हमारे कान के अंदर जो है उसका जो है इफ़ेक्ट रहता है, बहुत बार ईचिंग होती है, उसके कारण स्नीजिंग भी होती है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स बहुत बार होती हैं। दोस्तों इसके अलावा एक बहुत कॉमन सवाल जो है वो होता है पेशेंट का, सर मेरे को जो है खट्टा खाऊं नहीं मैं ऑपरेशन के बाद। ये बहुत हमारे पेशेंट जो हमें दोस्तों जो खट्टा है वो आप आराम से खा सकते हैं, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। विटामिन सी उसमें होता है, जो हमारा वुंड होता है, जो हमारा घाव होता है, जो ऑपरेशन जो होता है उसको हमारे को हीलिंग में हेल्प करता है, तो वो आप जो है अच्छे से खा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से सुनना, उसमें क्या है कि आपको ऑपरेशन के बाद अल्कोहल अल्कोहल और स्मोकिंग दो इम्पोर्टेंट फैक्टर हैं। अगर आप दोनों लेते हैं तो आपका ऑपरेशन जो है उसमें हो सकता है जो उसका हीलिंग डिले होता है और उसके रिजल्ट पे आपको फ़र्क पड़ता है। इसलिए आपको अल्कोहल और स्मोकिंग एटलीस्ट जो है 10-15 दिन तक अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों इसके अलावा जो है डॉक्टर जो आपको सलाह उचित जो भी आपको निर्देश देता है उसके अलावा जो मेडिकेशंस हैं वो आपको बराबर लेनी चाहिए हैं। एंड ये है एक कान के ऑपरेशन के बाद यूजुअली जो आपको प्रिकॉशंस, परहेज और जो खान पान में जो ध्यान रखने की बातें हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको कोई दिमाग के अंदर कोई आपकी क्वेरी हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। And I think this information regarding post operative care of after the ear surgery is very useful for you. You can share this information to your family and friends. Thank you.